नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा और देश की बड़ी खबरों के साथ एक बार फिर हम हाजिर हैं। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो है भारत की अर्थव्यवस्था को लेकर। जी हाँ, भारत छठी दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में सामने आई है। दरअसल विश्व बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक भारत अब छठी बड़ी अर्थव्यवस्था बनकर उभर रही है। तब जब यहाँ नोटबंदी का दौर था, तब जब यहाँ जीएसटी जैसे टैक्सेस को नए सिरे से शुरू किया गया था। ये भारत के लिए एक गर्व की बात है, एक उपलब्धि भी कह सकते हैं आप। दरअसल विश्व बैंक हर साल अपनी रिपोर्ट जीडीपी पर, यानी सकल घरेलू उत्पाद के दर के हिसाब से हर देश के आंकड़ों को गिनकर इकट्ठा करके तब उसे जारी करती है। कुछ ऐसा ही इस रिपोर्ट में भी हुआ है। और एक और बड़ी उपलब्धि भारत के झोली में वो आती दिख रही है क्योंकि फ्रांस को भारत ने पछाड़ा है और अब छठे स्थान पर भारत है। कहा यह भी जा रहा है कि रिपोर्ट में जो सुझाव के तौर पर चीज़ें आती हैं उसके मुताबिक अगर भारत इसी गति से बढ़ता रहा तो निश्चित ही ब्रिटेन जो कि पांचवें नंबर पर है उसे भी भारत पछाड़ सकता है। ये अपने आप में एक बड़ी खबर हो सकती है। आज भी पहले नंबर पर अमेरिका बरकरार है, लेकिन फ्रांस को पछाड़कर भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की छठी बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरी है। इस पर आज देश में लगातार चर्चा हो रही है। तो आइए अब आपको राजनीति के गलियारों में ले चलते हैं। जी हाँ, राजनीति से जुड़ी आज की दूसरी बड़ी खबर है। दरअसल एक खबर है जिस पर लगातार चर्चा हो रही है और वो है अमित शाह और नीतीश कुमार की मुलाकात। आज बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह बिहार में हैं और नीतीश कुमार से उनकी मुलाकात हुई है। कहा कई बार यह भी गया कि सीटों के बंटवारे को लेकर, साथ को लेकर और तमाम विषयों पर 2019 के लिहाज से किस तरीके की स्ट्रैटेजी बननी है, क्या रणनीति होगी, इस पर बातचीत होनी है। नीतीश कुमार ने अमित शाह को डिनर पर भी, रात्रि भोज पर भी इनवाइट किया है और निमंत्रण भेजा है। कहा यह जाता है कि डिनर की डिप्लोमेसी से बहुत सारी जो राजनीतिक उठापटक है वो साफ तौर पर सामने आ जाती है और शायद ये मुलाकात भी कुछ ऐसी ही होगी। हालांकि दो घंटे की बातचीत नाश्ते पर हो चुकी है। अमित शाह और नीतीश कुमार, बिहार के मुख्यमंत्री, जेडीयू के अध्यक्ष, लगातार अटकलें सियासी गलियारों में थी कि जेडीयू से नीतीश कुमार और एनडीए से उनकी दूरी बनती दिख रही है, लेकिन ऐसा कुछ लगता नहीं है क्योंकि जिस तरीके की मुलाकात सामने आई। हालांकि नीतीश कुमार ने अपनी तरफ से भी स्पष्ट कर दिया था कि वो एनडीए का साथ नहीं छोड़ेंगे किसी भी कीमत पर और अब ये मुलाकात कुछ नए मायनों में सामने निकल कर आ रही है। अटकलें तेज हैं कि सीटों को लेकर बंटवारा जरूर कैसा हुआ होगा, इस पर बातचीत हुई होगी। ये मुलाकात आज देश में चर्चा का विषय बनी हुई है। अगली खबर की ओर बढ़ रहे हैं। पीएम मोदी से जुड़ी खबरें हैं। आ, आगे की दोनों खबरें पीएम मोदी से जुड़ी खबरें हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि पीएम मोदी आज उत्तर प्रदेश के दौरे पर थे, जहां विपक्षियों पर हमलावर रहे। एमएसपी से लेके तमाम जो सरकार की योजनाएं थी उसको सामने रखते हुए विपक्ष को आड़े हाथों लेते नजर आए। तमाम वो बातचीत उन्होंने लोगों के सामने रखी जो कि एक स्पष्ट नेता के रूप में सामने आ रही थी। विपक्ष को ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने घेरा है, हमला किया है विपक्ष पर। और आपको ये भी बता दें कि अब अगली जो उनकी रैली है, जनसभा है, वो ममता बनर्जी के गढ़ में है, यानी पश्चिम बंगाल में है। 18 तारीख से मानसून सेशन शुरू हो रहा है, मानसून सत्र शुरू हो रहा है और उससे पहले प्रधानमंत्री धुआंधार रैलियां कर रहे हैं और अपनी बातें जनता के बीच रख रहे हैं। ज़रूरी भी है क्योंकि इस साल के अंत में तीन राज्यों के बड़े चुनाव होने हैं और साथ ही 2019 की जो तैयारियां हैं वो बीजेपी के खेमे में शुरू हो गई हैं। पीएम मोदी किसी भी मौके को चूकना नहीं चाहते, किसी भी मौके को अपने हाथ से जाने देना नहीं चाहते। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि प्रधानमंत्री मोदी से ही जुड़ी अगली खबर है। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी विश्व के बड़े नेताओं में ट्विटर फॉलोअर की जो संख्या है उसमें तीसरे नंबर पर पहुंच चुके हैं। जी हाँ, ट्रंप और पोप उनसे अभी आगे हैं और उन्होंने ट्विटर पर अपनी एक खास जगह बनाई है जिसमें फॉलोअर्स के रूप में वो तीसरे नंबर पर आते हैं। और एक बड़ी उपलब्धि उनके नाम ये आई है कि वो दुनिया के दूसरे बड़े ताकतवर और प्रभावशाली नेता बन चुके हैं। हालांकि ट्रंप अभी भी उनसे आगे हैं, लेकिन जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी का वर्चस्व, उनकी जो उनका प्रभावशाली व्यक्तित्व है जो लोगों को प्रभावित कर रहा है, जिसकी वजह से वो दुनिया के शीर्ष नेताओं में दूसरे नंबर पर आते हैं। और चलिए आज की अगली खबर आपको बताते हैं। दरअसल संजू फिल्म रिलीज होने के बाद जहां उसकी तारीफें हो रही हैं, वहीं आरएसएस यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का जो मुखपत्र है उसके मुताबिक ये संजू फिल्म दिखाकर राजकुमार हिरानी क्या साबित करना चाहते हैं। दरअसल इनके कॉलम में ये लिखा गया है, जो कवर स्टोरी बनी है उसमें ये कहा गया है कि संजू दिखाकर आखिरकार राजकुमार हिरानी क्या बताना चाहते हैं, क्या उनके व्यक्तित्व को प्रभावशाली बताना चाहते हैं या सिर्फ पैसे कमाने के नाम पर यह फिल्म बनी है। पांचजन्य में आरएसएस का जो मुखपत्र है, पांचजन्य में संजू को जबरदस्त तरीके से घेरा गया है, आलोचना की गई है कि इस तरीके की फिल्में क्या युवाओं को प्रोत्साहित करती हैं, क्यों इस तरीके की फिल्में बनाने की जरूरत पड़ी, और अगर जरूरत सिर्फ इसलिए है तो क्या संजय दत्त की महिमा मंडन करने के लिए फिल्म बनी थी या पैसे कमाने के लिए। संजू जहां एक तरफ रिलीज के बाद से धुआंधार कमाई कर रही है बॉक्स ऑफिस पर, उसकी चर्चा तेज है, विश्व स्तर पर उसने कई सारे रिकॉर्ड्स तोड़े हैं, लेकिन फिलहाल राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ संजू से बहुत ज्यादा खुश नजर नहीं आ रही है। पांचजन्य की कवर स्टोरी में यह खबर छपी है जिसमें यह कहा गया है कि आखिर संजू दिखाकर राजकुमार हिरानी क्या साबित करना चाहते हैं। ये खबर आज सुर्खियां बनी हुई है। तो ये थी आज की वो बड़ी खबरें जिन पर चर्चा हो रही है देश में, जो चर्चा का विषय बनी हुई हैं। हमारी कोशिश यही होती है कि आप एक क्लिक, क्लिक के जरिए जान जाएं कि आखिर देश में वो कौन सी खबरें हैं जिन पर बातचीत हो रही है, जिन पर चर्चा हो रही है और जो इस वक्त बड़ा मुद्दा है। आपका आने वाला कल आज के दिन से कहीं ज़्यादा बेहतर हो, कहीं ज़्यादा अच्छा हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद, नमस्कार।